आवर्धन नहर में नो दिनों के बाद बच्चे का शव बरामत कर लिया गया है आपको बता दे कि जिला प्रिशासन और NDRF की टीम बच्चे को खोजने के लिए प्रयासरत थी गौर तलब है कि पिछले कुछ दिन पहले एक पिता ने अपने तीन बच्चों को आवर्धन नहर में फेक दिया था जिसकी तभी से तलाश जारी थी बता दे कि आवर्धन नहर में करनाल के गाउं सिर्सी के पास ये शव मिला है बच्चे की शनाक्त आठ वर्षियर शव कुमार के रूप में हुई है शव को कबजे में लेकर मेडिकल कॉलेज के पोस्ट मॉर्टम हाउस में रखवा दिया गया है पोस्ट मॉर्टम के बाद शव परिजनों को सौपा जाएगा अब गोता खोरों की टीमें दो अन्य बच्चों की तलाश कर रही है उमीद जग गई है कि दोनों बच्चों के शव भी मिल जाएंगे वही टीमों ने पश्चिमी यमुना नहर वर पेरलल नहर के अलावा रोतक भालोट नहर में भी सर्च अभियान चलाया लेकिन दो बच्चों का कोई सुराग नहीं लग पाया बता दे कि पैरलल वर पश्चिम यमुना नहर के अंतिम छोर हैदरपूर दिल्ली में स्क्रीन लगी हुई है इसमें नहर के पानी में बहते हुए तिनके भी तस्वीर स्क्रीन बर साफ दिखाई देती है इस संबंद में धाना कुझपूरा प्रभारी मुनिश कुमार ने बताया कि वे हैदरपूर निगरानी पॉइंट पर लगातार संपर्प कर रहे हैं उधर बच्चों की मा और दादा दादी का रो रो कर बुरा हाल है बताते चले कि तीन दिन के पुलिस रिमान पर चल रहे तिहरे हत्याकान के आरोपित सुशील कुमार से पुलिस गहन पूच्टाश कर रही है इससे पूर्व आरोपित के एक दिन के पुलिस रिमान की अवधी पूरी होने के बाद उसे जेल भेज दिया गया था फिर से पुलिस ने उसे सोंबार को तीन दिन के पुलिस रिमान पर लिया था यह कहां से बरामदवा लड़का सर्सी नहरपुल्क से थोड़ी सी आदे के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद J.B.D. Banquets लाए है, incredible marriage palace Rajgarana and the finest banquet hall Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden at J.B.D. Banquets Enterprise